टो क्लास स्टाट किया जा है और टॉपिक हम लोग लोग कवर कर रहे हैं टेमपल आर्किटेक्ट्चर एंड थो फार था पॉर्फर वड़ रस्टाहिश घ्र दर लेसे तेंपल आर्किटेक्ट्चर तो यह मैं थोर्ष्ट आर्म पॉर्फड आजोग लेता नागरा temple architectural style and in last class I have discussed a little bit about the Dravidian temple architectural style good evening ये बढ़िया नाम है आपका जो भी है soul of god ये सारे नाम अच्छे हैं बट थोड़ा unique है आईडी soul of god लग आप संकराचारी के philosophy अद्वायत वादा में बिलीव करते हैं प्रियस तो क्या हम लोगों ने समझा था लाख प्लास में थोड़ा सा मैंने बात किया अबाउट द्रविड मंदिर वास्तु कला और विमान क्या होता है गोपूरम क्या होता है इसको हम लोगों ने समझ लिया है अब हम लोगों क्या जानना है तो यह वुझ कर दोसरे क्या है या स्था खु क्या है तो ड्रहरर जाना है तो जिस तरह से हम लोग ने टॉपिक कवर किया था नागर मंदिर वास्तु करला ठीक वैसे ही हम लोग यहां टॉपिक कवर करने जा रहे हैं द्रवीरियन टेंपल आर्किटेक्चर द्रवीरियन टेंपल आर्किटेक्चर क्या कवर किया पहले आपको बताया इसके बेसिक फीचर basic features कल हम लोगों ने cover कर लिया है इसके मुख्य विसेश्थाओं को last class में हम लोगों ने अच्छे से समझ लिया है और उसके बाद फिर क्या जानना होता है evolution and growth evolution and growth इसमें हम लोग क्या समझेंगे evolution and growth में evolution and growth में समझेंगे पल्लवा यानि पल्लव राजाओं के सासनकाल में मंदिर वास्तु कला इसको समझना है उसके बाद विजय नगर राजाओं के सासनकाल में मंदिर वास्तु कला का विकास इसको समझेंगे और फिर हम लोग समझेंगे अंतिम में लास्त में पांड देया या समझना है विजय के सासनकाल में मंदिर वास्तु कला का विकास तो टेमपल आर्टिक्ट्ट्र इन पीरिड ओफ पंडेया रूलर और नायका रूलर्स यह जानना है और नॉरमली प्रिलिंस के कोश्चन यहां से आने के चांसें और यह इंप्टेंट टॉपिक है आप लोग question expect कर सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं हम लोग start करने जा रहे हैं पल्लवा देखे पल्लव राजाओं के समय पल्लव आप लोग को पता है कहां के पल्लव है भाई वोट वज दे कैपिटल अब दा पल्लवा रूलर्स बता सकते हैं बता सकते हैं कैपिटल अब दा पल्लवा रूलर्स कैपिटल था कांची पुरम कहां है कांची पुरम तमिलनाडू में है कांची पुरम यहां इनकी राजधानी थी और पल्लव राजवन्स के संस्तापक थे सिह रिष्णू पर आप लोग पढ़े होंगे महेंद्र वर्मन प्रथम जिसकी उपाधी थी विचित प्रचित चैत्य पुलकारी जिसने किताब लिखा था यह असकांची पुरम पॉटेंट रूलर्स के बारे में आप लोग पढ़े होंगे और यह मैं मान के चल रहा हूं कि आपके पास एक बेसिक आइडिया है एक बेसिक नॉलेज है किसके बारे में पल्लवा रूलर्स के बारे में पियस पल्लव राजाओं के समय किसका इवलीशन हुआ तो पहला नंबर इवलीशन आफ वाट द्रवीडियन द्रवीडियन टेंपल आर्किटेक्ट्चर यानि हिंदी में क्या बोलेंगे इसको कि पल्लव राजाओं के समय अनसर है विकास की प्रकरिया आरंब हुई किसके समय में आंसर है पल्लवा रूलर्स के समयमें उसके बाद जो पल्लवा टेंपलस थे पल्ल्लवा टेंपलस पल्लव जो मन्दिर है वह तीन प्रकार के थे कौन कौन से तीन प्रकार है भाई रॉककर टेंपल यानि हिंदी में क्या बोलेंगे रॉककर टेंपल को हिंदी में बोलेंगे गुहा मंदिर अभी तक आप लोग समझ चुके होंगे गुहा मंदिर किसे कहते है उसके बाद फिर दूसरा है monolithic temple, monolithic temple, यानि एक आस्मक पत्थर से निर्मित मंदिर, एक आस्मक एक पत्थर से निर्मित मंदिर, तो एक आस्मक मंदिर लिख दिया यहाँ, और फिर third structural temple, structural temple, यानि संग्रचनात्मक मंदिर, यह क्या होता है, आप लोग सब को मालूम चल चुका है, स्वतंत रूप से बनाए गए मंदिर, independently erected temples, यह हम लोग को पता है, कि independently erected temples किसे कहते हैं, या structural temples किसे कहते हैं, यह हम लोग को मालूम है, तो यह तीन तरह के मंदिर हो गया, rocket temple, monolithic temple और structural temple, और द्रविड मंदिर वास्तु कला का विकास, किन राजाओं के समय शुरू हुआ दक्षिन भारत में, आंसर आ गया, कांची पुरम के फल्लव राजाओं के समय, लेकिन यहाँ ध्यान देने की आवश्यक्ता है, वो क्या, कि द्रविड मंदिर वास्तु कला का विकास तो आरंभ हुआ, उदय तो आरंभ हुआ, लेकिन यह अपने सर्वुच्चता के स्तर पर अपने क्लाइमेक्स, अपने जेनिट, अपने एपिटमी पर नहीं पहुँच पाया, अभी यह विकास के आरंभिक दौर में था, विकास अपने सर्वुच्चता पर कब पहुँचेगा, अगले, अगले राजवन्स के समय, अ टेंपल को समझने का प्रयास करते हैं यह सब हम लोग बात कर चुके हैं क्या है गोपुरम विमान क्या है यह सब लोग को समझ में आ चुका है प्रकारा क्या है यह भी समझ में आ गया यह गोपुरम कल आपको मैंने दिखाया था ये ब्रेदेश्वर मंदर का गोपुरम आज हम लोग बात करेंगे समझेंगे तो हम लोग बात करने जा रहे हैं क्या पल्लाव काल के मंदर पल्लाव राजाओं के समय बनाए गये मंदर इसको हम लोग समझने जा रहे हैं तो पल्लोव राजाओं के समय कई प्रकार के मंदिर से बताया ही अभी एक बताया आपको रॉपकर्ट अब गुहा मंदिर अब गुहा मंदिर भी दो तरखे हैं एक को कहा जाता है महेंडर वर्मन स्टाइल यानि हिंदी में क्या बोलेंगे महेंदर वर्मन सहली एक सासक ते महिंद्र वर्मन मैंने अभी नाम बताया उसके समय में जो भी टेंपल्स बनेंगे जो भी टेंपल्स बनेंगे वो कैसे थे रॉक कट टेंपल्स थे तो उसके सासनकाल में जो भी रॉक कट टेंपल्स बना उसे क्या बोला गया उसे बोला गया है महिंद्र वर्मन स style च्चेंपल्स आफ महिंद्र वर्मन उसके बाद दूसरा रॉपकर टेंपल्स में क्या आएगा मामल स्टाइल कि मामल स्टाइल कि या फिर नर्सिम्हा वर्मन पस्ट तो नर्सी वर्मन प्रथम के समय जो रॉपकर टेंपल बना उसे बोला मामलसेली क्यों बोला गया है क्योंकि नर्सी वर्मन प्र Inf ripped की एक उपाधि थी मामल या माहमल वह उसने महाबली पुरम या मामल कुर्ण सयर की स्थापना की थी ऊसलिए उसे मामल भी कहते हैं इसके मामल का मिनिंग होता है रेसलर यह और को दोटा है ना और महामल या मामल ऑननका एक्जाक्ट तैंड मीनिंग की इस तो इन दोनों राजाओं के समय मंदर का निर्मान हुआ और यह मंदर मुख्य रूप से कहां देखने को मिल रहे हैं तो यह मंदर मुख्य रूप से आपको देखने को मिलेंगे कहां भाई आंसर है महाबली पुरम महाबली पुरम महाबलीपुरम में मंदिर देखने को मिलेंगे रॉककर्ट टेमपल जैसे महाबलीपुरम में गनेश टेमपल है तो कई सारे वहाँ पर रॉककर्ट टेमपल है उसी तरह से महिंद्र वर्मन के प्रथम महिंद्र वर्मन प्रथम के सासनकाल में तमिल नादू में एक स्थान है मंदगा पट्टू वहां पर रॉक कट टम्पल के आएविदेंस मिले हैं यानि महंंदर वर्मन के सासंकाल में मंदगापट्टू नामक उस्थान पे मन डगा पट्टू नामक उस्थान पे rock cut temples बनाए गए हैं बट normally आपके exam के लिए important नहीं है इसलिए हम लोग इस पर बात नहीं कर रहे हैं जो आपके exam के लिए important है जिसके आने के chances हैं उसी पर हम लोग को focus रहना है तो rock cut temples के बारे हम बताया है ना कि कहां पर evidence मिले है rock cut temples के महेंद्र वर्मन स्टाइल और मामल स्टाइल जिदि आपको याद रखना है तो महाबली पूरम और मंदगा पट्टू महाबली पूरम और मंदगा पट्टू से क्या मिला है भाई तो rock cut temple ये गुहा मंदिर का उदारन मिला है अब अगला है monolithic temple ये है important very very important monolithic temples हिंदी लिखने के आवशक्ता नहीं है पहले लिख चुका हूँ एक आस्मक पट्टरों से निर्मित मंदिर इसे क्या बोला गया है monolithic temples बोला गया है इसके उदारन कहां से मिले है और किसने बनाया है तो ये मंदिरों को बनाया गया है built in the reign of नर्सिम्हा वर्मन फर्स्ट नर्सिम्हा वर्मन फर्स्ट यानि नर्सि वर्मन प्रथम के सासन काल में जिसका title क्या था अभी बताया आप लोग को इसकी title थी मामल या उपाधी क्या थी मामल इसकी उपाधी थी ठीक है चलिए यहां तक जान गए अब बस मंदर का नाम जानना है और यह मंदर के example या evidence कहां से मिला है भाई evidence मिला है महाबली पुरम से महाबली पुरम से मंदर के उदारन मिले है महाबली पुरम कहा है तो बंगाल की खाडी के तट पर स्थित एक तटिये सहर है तो इट इस अ कोस्टल टाउन लोकेटेड ऑन दे बे ऑन दे कोस्ट ऑफ बे ऑफ बंगाल वेर इन विच स्थेट तमिल नाडू और यहां के जो टेंपल से माई डियर वो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट किसके युनिस्को के अंडर समझ गए महाबली पुरम के जो पल्लव मंदर है वह विस्व विरासत स्थल का हिस्सा है तो आई यह देखिए यह है महाबली पुरम के एकास्मक मंदर क्या बता रहा हूँ मोनोलिथिक मेड आप सिंगल स्टोन किसके समय में बना यह आप लोग को पता है अब बस दो चार का नाम जान लेना है वैसे आपको पहले बता दें नाम को बताने के पहले महाबली पुरम में जो एकास्मक पत्थरों से यह एक पत्थर से जो मंदर बने हैं उनको समग रूप से किस नाम से जानते हैं कलेक्टिव ले उनको किस नाम से जानते हैं भाई मंदरिथिक टेम्पल्फ फाउण्ड वयर फाउण्ड आट महाबली पुरम are collectively known as किस नाम से एक नाम है सब्त पैगोऩा या फिर एक और नाम है पंच पंडवा रद या फिर पंच पंडवा रद या फिर पंच पंडव रद पंच पंडव रद गलत नहीं होना चाहिए किस से बना हुआ है एक पत्थर है ना मेंडव सिंगल स्टों और किस नाम से जाना गया है सब्ट पैगोडा सब्ट पैगोडा कौन कहते थे यूरोपियन सेलर्स कहते थे समझ गए जो यूरोपियन नाविक थे वो जब बंगाल की खाड़ी में यातरा करते थे और इन मंदिरों को दूर से देखते थे तो उनको लग जाता था कि हम लोग कहां पहुंच चुके हैं तमिल नाडू के आसपास पहुंच चुके हैं और उन्होंने इसका नाम दिया था सब्ट पैगोडा सायग साथ मंदिरों का समू रहा होगा लेकिन यह साथ मंदिर के अवसेस नहीं मिले हैं पांडवों के नाम से जुड़े हुए यहां मंदर के साथ मिले हैं कौन कौन सा है कुछ दो-चार नाम जान लेते हैं जैसे देखे यहां पर आपको यह दिख रहा है इसका नाम क्या है धीम रत धीम रत और भी है द्रौपदी रत गनेस रत ये देखें अगला है ये गनेस रत किसका बना हुआ है भाई किसका बना हुआ है एक पत्थर का गनेस रत और जो याद रखना है वो ये है क्या याद रखना है? पंच पांडव रत में जो सबसे बड़ा है वो है धर्म राजा रत या युधिस्ठे रत कल जो आपको मैंने बताया था द्रविड सैली के मंदिर की विसेशता हैं देखें द्रविड मंदिर का आरंभिक रूप आपको इसमें दिखने जा रहा है यहां देखें यह जो विमान है यह पिरामिड नुमा है और इसके ऊपर एक स्टूपिका है गुंबदाकार या अर्द गुंबदाकार संगचना आपको दिख रही है है न स्टूपिका तो द्रविड मंदिर का आरंभिक रूप आपको किसमें दिखाई देता है उत्तर है धर्म राज रत यह धर्म राजा रत कहां पर है यह महापली पुरम में है और उसी पंच पांडवा रत का हिस्सा है तो सबसे बड़ा रत मंदिर कौन हो गया धर्म राज और सबसे छोटा रत मंदिर द्रौपदी रत इसका इमेज यहां नहीं है द्रौपदी रत देखें साइब मैंने दिया है यूस किया है क्या नहीं दियर यहां नहीं है तो अभी तक आपने पल्लव राजाओं में दो तरह के मंदिरों को समझा नंबर एक रॉककर टेमपल और नंबर टू इस वाट नंबर टू इस मोनोलिफिक टेमपल अब क्या बात करने जा रहे हैं अब बात करने जा रहे हैं समझने जा रहे हैं किसके बारे में तो समझने जा रहे हैं About Structural Temple यानि संग्डशनात्मक सैली के मंदिर इसका ताटपद यह क्या होता है स्वतन्त रूप से बनाएगे ये मन्दिर आप कहीं से पथर ये कहीं से इंट ला रहे हैं उस को जोड़ कर ये इंस्टर लोकिंग्साहिफHHHH उस टेंपल यदि निर्मान करते हैं निंद्वान प्रतों करते हैं तो से मिलोग क्या बोलें तो आएए इस त्रुक्वorta टेंपल structural temples तो जो पल्लवा structural temples है यह संग्रचनात्मक मंदिर है संग्रचनात्मक मंदिर है यह दो तरके हैं दो सैली में बनाए गया है एक है राज सिमह स्टाइल राज सिमह स्टाइल हिंदी में क्या बोलते हैं हिंदी में कहते हैं राज सिह सैली और दूसरे का नाम है नंदी वर्मन स्टाइल यानि नंदी वर्मन सैली यानि नंदी वर्मन सैली यह राजाओं के नाम पर इन सैली का नाम बढ़ा है इनमें कुछ अंतर तो है बट आपके एक्जाम के लिए फिर से बोलू वो इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी चले थोड़ा सा जान तो लें राज सीह सैली के जो मंदिर है समान्यता नंदी वर्मन सैली के मंदिरों के तुल्ला में बढ़े है व्रिस्त्रित है नंदी वर्मन सैली का मंदिर कम व्रिस्त्रित है छोटा है लेकिन अधिक अलंकरन अधिक है यानि the temples built under नंदी वर्मन style are of smaller in height but more decorated than the राजिस्य महाश्टाइब अलंकृत ज्यादा है लेकिन छोटे हैं और ये व्रिस्त्रित है कौन भाई राजिस्य क्या आपके एक्जाम में ऐसे questions पूछे जाएंगे आंसर है नहीं क्या पूछा जाएगा ये मंदिर कहां है कौन बना रहा है that's it है ना स्वतन्त रूप से बना है या monolithic है या rock cut है ऐसे ही प्रस्नाते हैं तो इसमें example क्या है भाई राज सिमा में दो example देने जा रहा हूँ एक है कांचीपुरम का कैलासनात मंदिर कैलासनात टेमपल कहां का भाई के फौर कांचीपुरम कैलासनात मंदिर और फिर महाबलीपुरम का सोर टेमपल ये कहां है M4 महाबलीपुरम तो कांचीपुरम का कैलासनाथ मंदर और महाबलीपुरम का सोर मंदर या तटिये मंदर कैलासनाथ नाम से पता चल रहा है dedicated to Lord Shiva लेकिन जो सोर टेमपल है तट के पास है बंगाल की खाड़ी के तट के पास है नाम से पता नहीं चल रहा है कि इस किस देवता को समर्पित है तो यहाँ पर आपको सिव का या भगवान सिव या Lord Shiva का भी टेमपल है और Lord Vishnu का भी टेमपल है आए जड़ा इमेज देखने भाई ये देखे ये सामने आपको दिख रहा है ये कौन सा मंदर है ये है कांचीपुरम का कैलासनाथ मंदर चारों और दिवारों से घिरा हुआ है यानि फ्रकार यहाँ पर आपको थोड़ा गोपुरम भी दिख रहा है इधर आपको विमान भी दिख रहा है जो कैसा है पिरामिट नुमा और उस विमान के ऊपर एक गुमबदाकार, डोम सेफ, क्या दिख रही है, इक स्टक्चर दिख रही है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टूपिका कहते हैं, तो इस वन इस स्टूपिका, है न, स्टूपिका, यह आपको पता है, यह क्या है भाई, यह है विमाना, है न, और इधर जो है, यहाँ पर क्या है, समझ लीजिए, यहाँ जो प्रवेश द्वार है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, गोपुरम, लेकिन गोपुरम अभी विक्सित नहीं हो पाया है, गोपुरम वस्तुता विक्सित कब होगा, तो गोपुरम वस्तुता व मंदिर वास्तु कला का आरंभिक मंदिर में से एक माना जाता है वन अप दे अर्लिएस टेंपल है ना बिलॉंगिंग टू विच स्टाइल आंसर इस द्रवीडियन स्टाइल थोड़ा थोड़ा आप लुग को समझ में आ रहा है इस इट क्लेर टू आल अफ यू कि हुआ कि अग्राइब आफ यह समझ रहा है है कि आगे बढ़ते एक और टेंपल आपको बताने जा रहा हूं क्या बताया यह देखे यह है महाबलीपुरम का सोर टेंपल क्या बताया क्या है भाई यह है महाबलीपुरम का सोर टेंपल किसने बनाया तो आंसर है बनाने वाले जो राजा का अनाम है राज सिंह को क्या कहा जाता है राज सिंह किसकी उपाधी थी नरज सिंह लिखा हुआ है ये वच्चुता किस राजा की उपाधी है तो आंसर है नर्सिम्हा वर्मन सेकेंड नर्सिम्हा सेकेंड नर्सिंध वितिये या नर्सिंध वर्मन वितिये उसकी उपाधी थी राजसिंध उसी ने ये दो मंदिर बनाया कैलासनात मंदिर कहां पर कांचिपुरम में और सोर टेंपल तटिय मंदिर कहां बनाया इसने बनाया महाबली पुरम अब जड़ा देखें नंदी वर्मन सहाब क्या बना रहे हैं नंदी वर्मन इसने बनाया कांची पुरम में मुक्तेश्वर मंदिर मुक्तेश्वर टेंपल कहां पर कांची पुरम में गुद्दी मलम में क्या बनाया में गुद्दी म juvenile है गुद्दी मलम में इसने बनाया परसू रामिश्वर टेंपल Jew 빨 iter нуж रामेश्वर गुद्डी मलम समिलनाडू में हैं सारे कांचीपुरम में वैकुंट पेरुमल का भी टेम्पल है कांचीपुरम एक और बता दिया वैकुंट पेरुमला टेम्पल कांचीपुरम में वैकुंट पेरुमल का मंदर और गुद्डी मलम में परसु रामेश्वर मंदर गुद्डी मलम में परसु रामेश्वर और कांचीपुरम में मुक्तेश्वर और वैकुंट पेरुमल मंदर लिख पा रहे होंगे आप लोग बताएए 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 येस तो तो हम लोगों ने टॉपिक कवर कर लिया पल्लव कालीन मंदिर अब इतना लिखने के बार हम लोग को ये भी गेस करना होता है कि यार प्रस्न आएगा कहां से तो आपको मैं बता दूँ प्रस्न जो है वो रथ सैली के मंदिर महाबलीपुरम वाले क्योंकि वो विस विरासा तस्थल का हिस्सा है और आपके एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है आपको वैसे भी बता दूँ कि जो युनेस्को के वर्ल्ड हरिटेज साइट है यहां से आप एक कोश्चन एक्सपेक्ट कर सकते है युनेस्को के वर्ल्ड हरिटेज साइट तो महाबलीपुरम यानि पल्लव कालीन जो मंदिर है महाबलीपुरम के वो क्या है वो UNESCO के World Heritage Site का हिस्सा है विस्विरास्यतिस्थल का हिस्सा है तो वो important है तो पंच पांडवा रत important है और कांची का कैलासनात मंदिर और महाबलीपुरम का सोर मंदिर यही important है यहां से यहां से मतलब कहां से फल्लो टेंपल से features आप लोग जान चुके है अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आगे कहां बढ़ रहे हैं अब बढ़ रहे हैं चोला चोला पीरियेड यह कौन से चोला है भाई यह आरंभिक मद्यकाल के चोल है यह संगम कालीन चोल नहीं है क्लियर न जो जिनका सासन यह इन चोल राजाओं का सासन नौवी सदी से लेकर तेरहवी सदी तक रहेगा कहां पर भाई तो आंसर है तमिल नाडू में नाइंफ सेंचुरी से लेकर तर्टीन्थ सेंचुरी तक तमिल नाडू में यह कहां के चोल है इनका कैपिटल क्या है इनका कैपिटल था तंजाओर या तंजाओर तंजाओर कहां है तंजाओर तो आंसर है कावेरी नदी घाटी या लोवर कावेरी रिवर वैली में कावेरी रिवर वैली या लोवर कावेरी रिवर वैली निचला कावेरी नदी घाटी या निम्न कावेरी नदी घाटी में कौन है तो चोल है इनकी राइधानी है तंजौर तो हम लोग बात कर रहे हैं तंजौर के चोल मैं बात नहीं कर रहा हूँ उरयूर या कावेरी पत्नम के चोल उरयूर या कावेरी पत्नम या पुहार के चोल कब के हैं संगम यूग के तो संगम यूग हम लोग यहां नहीं कवर कर रहे हैं हम लोग यहां है आरंविक मद्धिकाल अर्ली मिडिवल एरा में हैं हम लोग तो तो अब आईए इनके कुछ फीचर्स जान लेते हैं हम लोग फीचर्स पहला नमबर कि चोल राजाओं ने किस मंद्र वास्तु कला को पढ़ावा दिया तो देव पैटरनाइज द्रविडियन टेंपल आर्किटेक्चर्स ठीक है यानि चोल राजाओं ने द्रविड मंद्र वास्तु कला को संग्रक्षन दिया पहला पॉइंट हो गया उसके बाद दूसा नमबर द्रविडियन टेंपल आर्किटेक्चर्स रीच्ड टू इट्स फाइनेस्ट फॉर्म यानि द्रविड मंद्र वास्तु कला अपने सर्वुच्चता के स्तर पर पहुँच गई अपने उच्चतम स्तर पर पहुँच गई यह दो आपको मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दिये वैसे और भी बहुत सारे फीचर्स है वो फीचर्स हम लोग को कम सबज़ना पूरता है यदि यह टौपिक्स आपके पूरे मेंस एक्जामनेशन में रहते तो फिर आपको पूरा जानना पड़ता है वैसे आपके मेंस एकजामनेशन में भी है तो लेकिन हम लोग यहाँ प्रिल्म कवर कर रहे हैं मेंस के बारें बात नहीं कर नहीं तो बस यही दो आप लेगा कौनी दो चाहर टेंपड का नाम जान लेना वैसे चोल राजाओं ने बहुत सारे मंदिरों का निर्मान करवाया जानना है कुछ ही मंदिरों के बारे में क्यों तो कि हुआ नर्त मलाई जगह है 우리 यहां है चोलशवय टेंपल ये आरंभिक चोल मंदिर है नर्ट मलाई एक स्थान है यहाँ पर क्या है चोलेश्वर मंदिर उसके बाद तंजौर में तंजौर में है द्रविड मंदिर वास्तु कला का सर्वस्रेश्ट उदाहरन और वो है ब्रिह देश्वर मंदिर या राज राजेश्वर मंदिर इस मंदिर का निर्मान किस ने किया तो आंसर है टेंपल बिल्ट बाई हूं बिल्ट बाई राज राजा फस्ट किस ने किया मंदिर का निर्मान राज राज प्रथम ने किया इस मंदिर का निर्मान कहां पर है ये मंदिर तंजौर में है ये मंदिर क्लिर न और इसे क्या माना जाता है द्रविड मंदिर वास्य कला का सर्वस्रेश्ट उदाहरन Epidomy of the Dravidian Temple Architecture यह climax Yeah Best Example of Dravidian Temple Architecture Best Example of the Dravidian Temple Architecture or epitomy of the Dravidian Temple Architecture तो द्रविड मंदिर वास्तुकला का सर्वसुरेश्ट उदाहरण मानते हैं यह यह देखें वो मंदिर द्रविड यह यह है आपका ब्रिधेश्वर मंदिर या राज राजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है या किस देवता से समर्पित यह किस देवता को समर्पित यह मंदिर है तो आंसर है लॉड सिवा यानि भगवान सिव को यह समर्पित है क्लियर ना? किसने बनाया ये भी आपको पता चल गया और क्या बताया? द्रविड मंदिर वास्तु कला का सर्वस्रेष्ट उदाहरन है एक विद्वान है उनका नाम है परसी ब्राउन ये नाम याद रखेंगे परसी ब्राउन इन्होंने क्या बोला था? इन्होंने बोला था बहतेश्वार मंदिर को देख करके क्या बोला था? कि द्रीदेश्वार मंदिर और बहतेश्वार टेंपल आफ तंजोर is the best example या specimen best specimen या example of द्रवीडियन आर्किटेक्चर द्रविडियन आर्किटेक्चर बेस्ट एक्जामपल यह देख रहे हैं यह इस टूपी का जो है यह इस टूपी का किस अच्छा आप हिंदी में बता दू कि किस विद्वान ने ब्रिदेश्वर मंदिर के बारे में कहा था कि ब्रिदेश्वर मंदिर जरविड मंदिर वास्तू का लाका स्रेश्ट उदारन है यह सर्व स्रेश्ट उदारन है तो आंसर है परसी ब्राउन परसी ब्राउन क्लियर थोड़ा थोड़ा करके लिख रहे होंगे और बहुत ज्यादा आपको मेरे तरब देखने क्या आवशकता नहीं है हाँ जो इमेज दिखाता हूं उस वक्त आप लोग देख लें क्यों ऐसा इसले बोल रहा हूं कि आपके आपको पर स्ट्रेस नहीं पढ़ना चाहिए आपक यह होगा कि आप क्लास में बैठे बैठे 60% टॉपिक आपका वैसे ही याद हो जाएगा यदि आप लिख रहे होंगे तो और केवल यदि आप सुन रहे होंगे तो मैं बता दूँ कि 10 मिनिट से ज़्यादा आप नहीं सुन पाएंगे क्योंकि हम यहाँ पर आपका कोमेडी सो नहीं चल रहा है कि आप देख पाएंगे और ज्यादा देखना नहीं है ज्यादा फोकस रहना है वाइटिंग पर उससे कंसेंट्रेशन लेवल बढ़ेगा आपका टॉपिक को लेकर जो अंडिस्टैंडिंग है वो बढ़ेगी और 60-70% टॉपिक आपको आपको कि याद हो जाएगा तो यह काम जरूर करेंगे तभी आप इस ऑनलाइन क्लास का इफेक्टिवली यूटिलाइजीशन कर सकते हैं अधरवाइस कोई मतलब नहीं है यह स्टोर एक दो स्टोर यह और आपको बता दें यह रहें यह जो है यह स्टूपिका है और इसका वेट कितना है इसका वेट है लगभग 80 टन और उस वक कोई आधुनिक तक्नीक तो थी नहीं तो फिर कैसे इतनी उचाई पर इस उचाई यहाँ पर एक सो फिट से 173 फिट के आसपास इसकी उचाई है वहाँ पर इसको पहुचाना है तो क्या हुआ एक ऐसा रास्ता बनाया गया लगभग 3-4 किलोमेटर का धलुआ रास्ता बनाया गया और हाथी और लोगों के मदद से यह जो 80 टन का स्टूपिका है यह यहाँ पहुचाया गया था तो तंजौर से दूर 3-4 किलोमेटर दूर एक गाउं है वहाँ से एक धलुआ या स्लोपी रास्ता बनाया गया और फिर हाथी और लोगों की मदद से इस 80 टन वाले इस टूपिका को कहां पहुचाया गया तो मंदिर के उपर यानि विमान के उपर पहुचाया गया समझ गई यह पहला पॉइंट बताया दूसरा पॉइंट यह है कि यह जो मंदिर है यह किस पत्थर का बना हुआ है तो आंसर है ग्रेनाइट ग्रेनाइट पत्थर का और कहा जाता है इसके आसपास यानि जहां ये मंदिर बना इसके आसपास ग्रिनाइट नहीं मिलते हैं तो कुछ विद्वानों ने कहा कि ग्रिनाइट काफी दूर से लाया जाता था कि इन लोगों ने अपने pocket से पैसा निकाल कर मंदिर नहीं बनाया जब भी इनको मंदिर बनाना होता था तो दूसरे राजाओं के राज्य पर आत्रमन करते थे वहां से धन संपदा लूटते थे और उस धन संपदा के द्वारा मंदिर का निर्मान करते थे वैसे इस मंदिर के बारे में और भी बहुत सारी बाते हैं इंट्रेस्टिंग बाते हैं बट क्या हमारे एक्जाम के लिए important है answer है नहीं और क्या यह हमारे पास इतना time है कि हम लोग वह सारे स्टोरी सुने स्टोरी सुनने में तो अच्छा लगेगा लेकिन अभी हम लोग के प सारी जुन गुपूरम को किम से और मंदिर का थो कौन सा फुर्च का मंदिर है और सब से बढ़ तसका रजान सबसे बढ़ा है तो अंसर है अकार डेश्वार मंद्र किस देवता को समर्पिथ हैं लौड सिवा को कौन सा निर्मान समगरी in construction तो यह सब आपको याद रखना है क्या युनेस्को का विरासत इस्थल है आंसर है येस लेकिन उसको मैं अलग टॉपिक के फॉर्म में कवर करूंगा ऐसा क्यूं करूंगा बाद में पता चलेगा तो ये दो टेंपल बताया तीसरा टेंपल जो है वो है आपका ये रेखिए ये रेखिए ये तीसरा टेंपल इसको हम लोग क्या कहते हैं ये जो टेंपल है इसका नाम है गंगई कोंड चोल पूरम का सिवा टेंपल सिवा टेंपल सिवा मंदिर कहां का भाई सिवा टेंपल ऑफ गंगई कोंड चोला पूरम ये कहां पर है गंगई कोंड चोला पूरम इस सहर का निर्माता कौन है इस सहर का निर्माता है राज राज प्रथम का पुत्र राजेंद्र फर्स्ट है ना इसने इस सहर को क्यों बनाया राजेंद्र प्रथम ने तो Turnsराजेंद qui चोल सेनाने बंगाल के पाल सासर को बंगाल में जाकर उस- acqu असक का नाम था महीपाल two बंगाल में जाकर चोल सेनाने महीपाल को पराजित किया और इसके उपलकश में राजेंदर प्रफम एक उपाजी धारण की तो क्या बताया अभी तक दर चोला आर्मी वेंट वेर बंगॉल and defeat इसलिए क्लास में इंटरप्शन हो गया इसलिए क्लास में इंटरप्शन हो गया कि यह दिया है तो हम लोग समझ रहे थे चोल कालीन मंदिर चोल कालीन मंदिर और चोल कालीन मंदिर में मैंने अभी अभी तक आपको बता दिया और अभी तक आपको मैंने बताया अबाउट ब्रहदेश्वर टेंपल यह बताया कि द्रविड मंदिरों में सबसे बड़ा विमान किसका है गोपुरम नहीं है विमान मैंने बताया आंसर है ब्रहदेश्वर मंदिर इसके बाद इस मंदिर का निर्मान किस ने कराया कहां पर है यह ब्रहदेश्वर मंदिर किस पत्थर का यह बना हुआ है इसके बारे में बनाया बताया आप लोग को और फिर हम लोग टॉपिक कवर कर रहे थे यस मैं बता रहा था आपको गंगई कोंड चोल पुरम का इस वेट कि यस क्या बता रहा था आपको आपको बता रहा था आपको बता रहा था कोंड चोल पुरम गंगई कोंड चोल पुरम का सिव मंदिर सिव मंदिर है ना यानि दर सिवा टेंपल ऑफ गंगई कोंड चोल पुरम है कहां पर भाई यह तो यह है आउट्सकर्ट ऑफ तंजाओर या गंगई कोंड चोल पुरम है तंजौर का जो बाहरी हिस्सा है वहाँ पर है जिसे हम लोग कहते हैं घंगई कौन चोलपुरं यह बस तो एक सहर था छोटा सा सहर था इसकां फाउंडर यह संसापक कौन तो इसका संसापक राजेंदर फिर्स्ट तो राजेंदर प्रथम ये कौन है तो ये है राज-राज प्रथम के पुत्र राज-राज प्रथम के पुत्र राजेंदर फिर्स्ट Now everything is clear आप लोग को समझ मारा होगा अभी तो राजेंद्र प्रथम ने इस मंदर का निर्मान करवाया, इसके पीछे का स्टोरी यह है, कि राजेंद्र प्रथम की सेना कहां पहुचती है, बंगाल और वहां पाल राजवन्स का सासन है, और पाल सासक का नाम है महीपाल, और चोला आर्मी ने महीपाल जो कि बंगाल का पाल सासक है, उसकी सेना को पराजित किया, और इस विक्टरी को सेलिब्रेट करने के लिए, इस Conqueror of Ganga, क्या टाइटल लिया भाई, टाइटल लिया गंगई कोंडा, कोंडा मिन्स Conqueror, किसका Conqueror, गंगा का, और फिर to celebrate this victory, इसने on the outskirt of Tanjore, एक सहर established किया, उस सहर का नाम है गंगई कोंड चोलपुरम, यहां पर इसने एक बड़ा सा ठैंक बनाया, मतलब एक विसाल बनवाया, और उस तालाब में गंगा का जल डाला गया, और फिर उसी तालाब के आसपास या उसी सहर में इसने एक सिव मंदर का निर्मान करवाया, जो कि युनेस्को के विस्व विरास्तिस्थल का हिस्सा है, वर्ल्ड हरिटेज साइट रहिए, तो जान गये, गंगई कों चोलपुरम का सिव मंदर, हिस्ट्री बता दी आपको, और यह है तीशरा, इसे हम लोग कहते हैं, दारा सुरम का एरावतेश्वर मंदर, क्या नाम है भाई, दारा सुरम का एरावतेश्वर मंदर, दारा सुरम, दारा सुरम तमिलनाडु में जगह है और यहां मंदिर का नाम है एरावतेश्वर मंदिर एरावतेश्वर मंदिर देखे थोड़ा सा यहां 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 यह जो मंदिर है इस मंदिर के सामने हाथी की प्रतिमा है और यहां पर भी देखें चक्र बने हुए है यानि चक्र मतलब पहिया रहसा लगता है कि इस मंदिर को कौन खीच रहा है भाई हाथी खीच रहा है सिव का ही मंदिर है और इस मंदिर का निर्मान किस ने करवाया तो इस मंदिर का निर्मान करवाया राज राज वितिये ने राज राज सेकेंड ने इस मंदिर का निर्मान करवाया क्लियर और यह मंदिर भी युनेस्को के विस्व विरासत स्थल का ही हिस्सा है क्लियर डियर तो अब आईए वापस तीन सबसे इंपॉर्टेंट टेंपल इसके अलावा और भी बहुत सारे मंदिर बनवाएं हैं किन लोगों ने चोल राजाओं ने हम लोगों सारे मंदिरों के बारे में उतना नहीं जानना है यह जो तीन मंदिर मैंने भी आपको बताया नमबर वन ब्रिदेश्वर मंदिर तंजोर का गंगई कोंचोलपूरम का सिव मंदिर और दारा सुरम का हैरावतिश्वर मंदिर इस थ्री टेंपल्स आर कंबाइनली नोन एज क्या बुला जाता है इनको कंबाइनली कहा जाता है क्या मुला जाता है कंबाइनली तो कंबाइनली कहा जाता है इनको ग्रेट लिविंग चोला एंपल्स यानि व्रिहद चोल मंदिर कहते है इन्हें व्रिहद चोल मंदिर कहा जाता है किन्हें तीन मंदिरों को उसके विमान के बारे मापको बताया किसने बनाया कौन सा निर्मान सामग्दरी है निर्मान सामग्द्री है यह सब आपको मैंने बताया तो I hope you all are getting my point properly और जरूर आप लोग लिख पा रहे होंगे इस एट क्लियर यह वेरी गूड अथर्व सन टेंपल और इसा के जैसा लेकिन यह जो टेंपल है हां यानि आप कह सकते हैं अरावतिश्वर टेंपल कहां का भाई तारा सुरम का तो यह टेंपल पहले बना है किस से सन टेंपल और कुनार्क कुनार्क का सूर्य मंदिर के पहले यह मंदिर बना है लेकिन हां लगबग आप वैसा कह सकते हैं वहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कौन टेंपल को पुल कर रहा है कौन खीच रहा है होर्स और यहां पर कौन है एलिफेंट येस तो आपको मैंने चोल मंदिरों के बारे में बता दिया अब बात करने जा रहे हैं थोड़ा सा नॉट इन डिटेल विजय नगर के मंदिरों के बारे में बताने जा रहा हूं फिर से मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोगों को विजय नगर के बारे में एक एक आइडिया है विजय नगर में आप लोग चार राजवन्स के बारे में बढ़े होंगे संगम राजवन्स, सालूव राजवन्स, तुलूव राजवन्स और अराविडू राजवन्स संगमा डैनिस्टी, सालूवा डैनिस्टी, तुलूवा डैनिस्टी और अराविडू डैनिस्टी हना विजय नगर जिसको हम लोग हमपी भी कहते हैं और ये तुंग भद्रा नदी के किनारे तुंग भद्रा नदी के दाहिनी ओर ये तुंग भद्रा नदी है मान लिया जाए तो यहां इसके दाहिनी ओर क्या है विजय नगर या हमपी ये राजधानी थी मुख्य राजधान है और इसी छेत्र में करनाटक और आंद्र छेत्र में चार हिंदू राजवन्सों ने सासन किया 1336 से ले करेदी हम लोग बात करें लगभग 1641 इसमें तक यहां पर चार राजवन्सों का सासन था सीक्वेंस में पहला आया संगम राजवन्स जिसके संसापक कौन से हरीहर सासकों के बारे में आप लोग पढ़े होंगे उसके बाद फिर आप पढ़े होंगे संगम के बाद सालूव राजवन्स जिसका फाउंडर था सालूव नरसिम्हा उसके बाद आप तुलूव राजवन्स में पढ़े होंगे सरुप्रमुक सासक या विजय नगर का सरवादि सक्षिसाली सासर क्रिस्न देव राय फिर आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा ताली कोटा या फिर बन्नी हट्टी या राच्छस तंगडी का युद्ध यह सब आप लोगों ने पढ़ा होगा क्लियर ना तो मैं विजय नगर के राजाओं के बारें बात नहीं करने जा रहा हूं यहां पर हम लोग टेंपल आर्किटेक्चर के बारें बताने जा रहे हैं समझ रहे हैं हम लोग तो यस विजय नगर के राजाओं ने मंदिर वास्तु कला को संगरक्षन दिया और कहा जाता है कि जो विजय नगर के मंदिर है वो वस्तुता एक्स्टेंशन है किसका विस्तार है तो द्रविडियन टेंपल का ही विस्तार है तो पहला फीचर क्या हो गया Considered as extension of what द्रविडियन टेंपल द्रविड मंदिर वास्तु कला का ही विस्तार माना जाता है किसे भाई विजय नगर कालीन मंदिरों को मंदिर के उदाहरन आपको कहा मिलेंगे मंदिर के उदाहरन मिलेंगे आंडरा तेलंगाना में मंदिर के उदाहरन आपको मिलेंगे करनाटका में मंदिर के उधारन आपको मिलेंगे तमिल नाडू में है न तो किसका विस्तार माना गया तो आंसर है द्रविड मंदिरों का विस्तार तो विजय नगर कालीन मंदिरों को वस्तुता द्रविड मंदिर वास्तुकला का विस्तार माना गया दुरविड मंदिर वास्तु कला का विस्तार उसके बाद दे रूलर्स ओफ विजय नगर दे एड़ेड न्यू एलिमेंट इन दे टेम्पल आर्किटेक्चर और ये आपके एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है न्यू एलिमेंट एड़ेड बाई दे रूलर्स ओफ विजय नगर यानि विजय नगर के राजाओं द्वारा मंदिर वास्तु कला के मंदिर वास्तु कला के विस्तार में कुछ नवीन तर्टू को जोड़ा गया वो नवीन तर्टू कौन है भाई कल्यान मंडप कल्यान मंदपा क्या है अभी समझेंगे कल्यान मंदप उसके बाद अमान टेंपल अमान टेंपल इसको समझेंगे अमान मंदिर इसको समझने का प्रयास करेंगे और डेकोरेटेड पिलर्स Decorated Pillars यानि हिंदी में कहते हैं अलंकृत स्टम्ब अलंकृत स्टम्ब ये कुछ नए element को किन लोगों ने जोड़ा विजय नगर के राजाओं ने जोड़ा अब ये कल्यान मंडप क्या है अमान टेंपल क्या है और Decorated Pillars हम लोग क्या समझते हैं तो आईए इसको जरा हम लोग image के तुरू पहले समझ ले आपके एक्जाम के लिए important है कल्यान मंडप, अमान टेंपल और Decorated Pillars और Decoration में ये लोग किसका यूज कर रहे हैं ये भी नाम आप लोग को याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा Hippogriff Hippogriff यानि एक अस्वक ऐसा घोड़ा जिसके पंक है Mythological Horse Hippogriff इसका ये लोग यूज कर रहे हैं स्तंभों के अलंकरण में वाई ये जड़ा देख लें भाई image के तुरू जड़ा समझने का कोशिस करें ये देखें यहां है अलंकरण स्तंभ में स्तंभ के उपरी हिस्से में घोड़े की मूर्ती है carved statue है carved sculpture है किसका horse का और देखे clear horse देख जाएगा अभी ये देखें यहां घोड़े का लेकिन यहां पर actual में हिपोग्रिफ नहीं है यहां पर इस घोड़े पर एक आदमी सवार है लेकिन इसके पहले वाले में इसके पहले वाले में इसके पहले वाले में यह जो है यह हिपोग्रिफ है यहां पर हिपोग्रिफ है clear ना इस जगप पर हिपोग्रिफ है तो यह विजय नगर के मंदिरों की एक विसेशता है हिपोग्रिफ या अस्वर उसके बाद दूसरा क्या बताया आपको भाई दूसरा आपको बताया यह है कल्यान मंडब यह क्या होता है कल्यान मंडब तो मंदिर के जो मुख्य देवता है जो मेन गाड है टेंपल के उनका marriage ceremony यहां organize किया जाता है तो मंदिर के मुख्य देवता का जो विवाह समारो है marriage ceremony है उसके लिए एक अलग से मंडब बनेगा pillar based है ना स्तंभो पर आधारित जो भवन बना है तो क्या है कल्यान मंडब तो मंदिर के मुख्य देवता के वैवाहिक समारो के आयूजन के लिए स्तंभों पर आधारित यह स्तंभों पर निर्मित भवन को क्या बोला गया कल्यान मंडप तो कल्यान मंडपा क्या है तो pillar based hall used to celebrate the marriage ceremony of the temple's main god क्यार याद रहेगा यह marriage ceremony of the temple's main god कल्यान मंडप क्यार नेक्स्ट इस दिस वन इस वाट दी अमान टेंपल यह क्या है भाई अमान टेंपल तो ऐसे पहले एक जांपल से समझते हैं मंदिर है समझे सिव का और सिव की पतनी है पारवती तो पारवती के लिए एक अलग से उसी temple complex में अलग से मंदिर बनाया जाएगा छोटा मंदिर बनाया जाएगा उसी मंदिर को हम लोग क्या कहेंगे अमान टेंपल यानि अमान टेंपल क्या है तो अमान टेंपल वज़ा सेपरेट स्राइन बिल्ट पॉर्द कंसौर्ट कंसौर्ट मतलब मुख्य पत्नी तो सेपरेट स्राइन बिल्ट पॉर्द कंसौर्ट ऑफ टेंपल में गौर्ड यानि मंदिर के मुख्य देवता की पत्नी के लिए अलग से जो मंदिर बनाया गया है उसे ही हम लोग क्या कहेंगे अमान मंदिर तू ये तीन इंपॉर्टेंट एलेमेंट याद रखेंगे अलंकर तिस्थम्भ जिसमें किसकी मूर्टी बनाई जाती थी तो आंसर है अशुका गोड़े की मूर्टी बनाई जाती थी उसके उपरी हिस्से में जिसको हम लोग इंग्लिस में हिपोग्रिफ कहते हैं एक तरह का माइफलोजिकल हॉर्स है दूसरा नमबर कल्यान मंडप फिलर बेस्थ हॉल है जहां पर टेमपल के में गॉड का मैड़ेज सेरिमनी और गनाईज होता है और थर्ड वन इस दा अमान मंदर मंदर के मुख्य देवता के लिए मंदर के मुख्य देवता की पत्नी के लिए बनाया गया मंदर इसे ही कहते हैं अमान टेमपल चलिए तो हम लोगों ने नाम जान लिया अब दो चार मंदर का नाम याद रख लें जो कि आपके प्रिलिम्स में आ सकता है फिर से विजय नगर के राजाओं ने बहुत सारे मंदर बनाये लेकिन क्या हम लोग को सारे मंदरों का नाम जानना है आंसर है नहीं हम वैसे मंदरों का नाम जानेंगे जो कि सामान निता यूनिस्को के विश्व विरासत स्थल का हिस्सा है तो विजय नगर के राजाओं ने बड़ी संख्या में कहां मंदिर बनाया भाई तो बड़ी संख्या में विजय नगर के राजाओं ने मंदिर बनाया कहां पर आंसर है हमपी करनाटक में विस्विरासत स्थल है 1986 में इसे विस्विरासत स्थल का दरजा मिला यहाँ पर कई सारे मंदिर है विठ्खल स्वामी मंदिर कृष्ण स्वामी मंदिर विरुपाक्ष मंदिर हजारा राम स्वामी मंदिर यह देखिए यह है विठ्खल स्वामी मंदिर है न सारे कहा है भाई सारे के सारे जो मंदिर है यह हमपी वाले बता रहा हूं हमपी और फिर हमपी में ही है विरुपाक्ष मन्दिर क्लियर तो विठ्थल स्वामी और विरुपाक्ष मन्दर हमपी के दो सर्वस्रेष्ट मन्दिर है विरुपाक्ष और विठ्थल स्वामी क्लियर पट्टाभी राम मन्दिर पट्टाभी राम मंदिर ये भी हम पी महीं है पट्टाभी राम मंदिर और और लिखना चाहें तो लिख सकते हैं एक और मंदिर लिख लिजे जो आपके एक्जाम के लिए important है और वो क्या है भाई वो है हजारा राम स्वामी मंदिर हजारा राम स्वामी टिंपल हजारा राम स्वामी टिंपल कहां पर है हजारा राम स्वामी टिंपल तो आंसर है हजारा राम स्वामी टिंपल है आपके हम पी में तो विठ्थल स्वामी मंदिर, विरुपाक्च मंदिर, पट्टाभी राम मंदिर, हजारा राम स्वामी मंदिर, कृष्ण स्वामी मंदिर, ये सारे के सारे हम्पी में और इसमें अधिकांस मंदिरों का निर्मान किसने करवाया? कृष्ण स्वामी मंदिर, विरुपाक्च मंदिर, विठ्थल स्वामी मंदिर, हजारा राम स्वामी मंदिर इन सारे मंदिरों का निर्माण, हाला कि पूरी तरीके से तो नहीं, लेकिन एक बड़े हिस्से का निर्माण किस ने करवाया answer है कृष्ण देव राय ने जो कि विजय नगर का सरवाधिक सक्ति साली सा सक्था बाबर अपने autobiography अपनी आत्म कखा में लिखता है कि कृष्ण देव राय उस समय के भारत के सरवाधिक सक्थिसाली सासक थे तो इन सारे मंदिरों का निर्माता कौन है? विल्ट आल दीस टेंपल सांटर इस क्रिश्न देव राया और सारे के सारे मंदिर कहा है? तो सारे के सारे मंदिर है हम पी विजय नगर करनाटक में तुंग घद्रा नदी के किनारे विश्व विजय नगर अब लास्ट हम लोग बात करने जा रहे है और वो है पांडेया या नायका राजाओं के समय नायक राजाओं के समय बनाएगे मंदिर तो ये मंदिर आपको बिसिकली कहां मिलने वाला है? कहां दिखेगा? तमिल नाडु में और पांडेया राजवन्स के जो मंदिर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? आंसर है अपने मैसिव थाना लार्ज गोपुरम के लिए और गोपुरम क्या है आप लोग को पता है यानि मंदर संकुल का प्रवेश द्वार तो पांडेया राजाओं द्वारा किस मंदिर का निर्मान करवाया गया? आंसर है दरविड मंदिर लेकिन इन लोगों ने किस अंग का सरवाधिक विकास किया? किस अंग के निर्मान पर विसेश बल दिया? तो आंसर है गोपुरम सामने जो मंदिर आपको दिख रहा है ये है मदुरई का मिनाक्षी सुन्दरेश्वर मंदिर मिनाक्षी मतलब पारवती और सुन्दरेश्वर सिव का मंदिर है तो पारवती और सिव का मंदिर है कहा भाई? तो मदुरई जिसे हम लोग दक्षन का कासी कहते है और जो मदुरई सहर है ये वैगई नदी के किनारे है तो देखे यहां मंदर बहुत छोटा है लेकिन ज़रा देखे तो गोपुरम गोपुरम जो है वह मंदर से बढ़ा हो गया और कई सारे गोपुरम जुड़ गए और कई सारे प्रकार देखे, एक प्रकार, दो प्रकार, तीन प्रकार, तो प्रकार की संख्या भी बढ़ते जा रही है, और मैं आप लोगों से ऐसी अपेक्शा भी रख रहा हूँ, कि आप लोग को प्रकार होता क्या है, ये मालूम है आप लोगको, से ना, मंदिर संकुल, कोछ जो चारो और यह भी गोपुरम यहां भी गोपुरम और बीच में आपको एक छोटा सा मंदिर दिखने वाला है है कि मंक्वाद क्या हो गया। को मदूराई में कौन मंदिर है अंसर है मदूराई में जो मंदिर है जो bema si te import इसका हम लोग क्या बोलेंगे मिनाक्षि सुंदरेश्वर 만약 और यहां पर मुर्तियों से इस मंदिर को सजाया गया है मुर्ति एक विशेश प्रकार की यहां मुर्तियों के नर्मान किया जाता था जिसे हम लोग यली कहते हैं पर आपके एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है आपकी एक्जाम के लिए इतना ही important है कि कहां पर है मिनाच्छी सुन्द रेश्वर मंदिर या simply मिनाच्छी मंदिर कहां है तो कहां है भाई तो आंसर है मधुरई में यह है आपका स्री रंगम स्री रंगम क्या है एक द्वीप है जो की तमिल नाडू के तिरिचुरापली जिले में है और कावेरी और कोली डैम नदियों के बीच में एक द्वीप है और उसी द्वीप पर यह मंदिर है क्या रंगनात स्वामी का मंदिर सबसे ज़्यादा विरिस्तरित है, छेत्रफल के हिसाब से तो कौन सा मंदिर है, रंगनात स्वामी का मंदिर, देखे इसका गोपुरम, और इस मंदिर का निर्मान, किसी एक राजवन्स के समय नहीं हुआ, कई सारे राजवन्स के समय हुआ, लेकिन आज जो आप मंदिर देख रहे हैं ये वस्तुता पांडे राजाओं के समय 14. से लेकर 16. 17. तरी तक बना था और उस समय तमिल नाडू में कौन से राजवन्स का सासन था आंसर है पांडे राजवन्स जिन्हें नायक भी कहा जाता था तो ये हो गया क्या स्री रंगम तमिल नाडू का कौन सा मंदिर स्री रंगनात स्वामी मतलब विष्णू का मंदिर रंगनात स्वामी मंदर कहा भाई तो स्री रंगम तमिल नाडू एक और मंदिर का उधारन देखते हैं हम लोग ये देखे ये मंदिर है रामनात स्वामी वो क्या देखा था आपने रंगनात स्वामी और ये मंदिर आप देख रहे है रामनात स्वामी का मंदिर ये कहां पर है तो ये तमिल नाडु में ही एक द्वीप है उसका नाम क्या है रामेश्वरम रामेश्वरम द्वीप पर ये मंदिर बना हुआ है और इस मंदिर की विशेष्टा क्या है तो सबसे लंबा कॉरिडोर, सबसे लंबा गलियारा किस मंदिर में आपको देखने को मिलेगा तो आंसर है रामनात स्वामी मंदिर, लॉंगेस्ट कॉरिडोर अमंग ओल हिंदू टेंपल, इस मंदिर का निर्मान भी कई राजाओं द्वारा किया गया, इसलिए यहाँ पर कोई एक राजा का नाम नहीं लिखा गया है, ठीक उसी तरह से मदुरई का जो मिनाच्छी कांत मंदिरों का निर्मान हुआ, तो एर हो गया, कहां पर है यह मंदिर, रामनात स्वामी, आंतर है रामिश्वरम, तो हम लोगों ने कौन सा टॉपिक कवर कर लिया, हम लोगों ने टॉपिक कवर कर लिया, जरभिड मंदिर वास्तुकला, तो आज थोड़ा टेकनिकल नहीं कर पाए तो कल क्या करेंगे कल हम लोग वेसर सैली के मंदर को भी कवर कर लेंगे और उसके बाद temple architecture से related जो important questions है उसको हम लोग discuss करेंगे तो class हम लोग यहीं तक रखते हैं